Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही यमी और डिलीशियस रेसिपी चाउमीन। आप देख ही रहे हैं कितना यमी दिख रहा है। तो आइए फ्रेंड्स देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो पैकेट चाउमीन के बड़े-बड़े और इसे मैंने हल्का सा जो है बीच से तोड़ लिया है। मैंने इसको ज़्यादा तोड़ा नहीं है। ये ज़्यादा जितना सीधा रहेगा उतना ही ये बहुत ही लंबे लंबे से रहते हैं चाउमीन, तो खाने में भी और देखने में भी बहुत अट्रैक्टिव होते हैं। तो 80% जैसे ही कुक हो जाएगा हम इसे ड्रेन कर लेंगे। ड्रेन करने के बाद मैंने लिया है कढ़ाई और कढ़ाई में मैं ऐड कर ले रही हूँ ऑयल। ऑयल में हम ऐड कर लेंगे सबसे पहले कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और 8 से 10 करी पत्ता। तो इसे अच्छे से हमने इसमें एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे वेजीज, जिसमें मैंने लिया है मटर, गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और spring onion का जो वाइट वाला पार्ट होता है उसे हमने इसमें ऐड कर लिया है। इसे दो मिनट कवर करके हम इसे कुक कर लेंगे। इसमें हम नमक ऐड कर देंगे ताकि जो वेजीज है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे कवर करके दो मिनट तक हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक कर लेना है। तो दो मिनट अब हो चुके हैं इसे कुक होते। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे शिमला मिर्च। फ्रेंड्स शिमला मिर्च को हम एंड में ऐड करेंगे क्योंकि हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना होता है, बस कुछ सेकंड के लिए ही हमें इसे सौटे करना होता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे spring onion का जो ग्रीन वाला पार्ट होता है उसे, और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे चाव को और इसे एक मिनट तक अच्छी तरह से जो है वेजीज के साथ मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सॉसेस, जिसमें मैंने लिया है soya sauce, vinegar, green chilli sauce, red chilli sauce. अब इन सब को जो है हमने लेना है दो स्पैचुला और उनके हेल्प से हम इसे फटाफट से जो है चार से पाँच मिनट तक इसे कुक कर लेना है अच्छी तरह से मिलाते हुए। और यहाँ पे फ्लेम हमने एकदम हाई रखना है क्योंकि ये जो प्रोसेस है हम हाई फ्लेम पे ही करते हैं। एंड में हम इसमें ऐड कर देंगे टोमेटो केचप। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बस हमारा चाव हो गया है रेडी। तो इसे हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा चाउमीन कितना यमी दिख रहा है। तो I hope friends मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।